वेल्कम बैक टू माई चैनल आज मैं आपको प्लाजो की कटिंग करना बताऊंगी देखिए इसकी लंबाई है 38 इंच और हिप है 14 इंच ठीक है ये देखिए ये मैं इस तरह से कपड़ा लूँगी ये देखिए कपड़े की मैं डबल तया करूंगी ये इस तरह से कपड़े की डबल तया होने के बाद इसको मैं फॉल्ड करूंगी फॉल्ड करने कसका तरीका है ये देखिए इस तरह से आप फॉल्ड करेंगे ये देखिए हिप है मेरी इसमें 40 तो 40 के अकोडिंग मैं करूंगी जब भी हम हिप की चोड़ाई लेंगे तो हिप का थिरी हिप का थिरी आएगा आपका ये आगया आपका देखिए आप इसको तीन बार ऐसे फॉल्ड कीजिए अगर आपको शुरू में थोड़ी दिक्कत होती है तो ये देखिए ये रहा 40 इस तरह से करके मैं इसको तीन बार फॉल्ड कर दूंगी ये रहा ठीक है ये मेरा आगया है तेरह से थोड़ा सा एक्ष्टा तेरह तिया 49 ठीक है और थोड़ा दो पॉइंट फाल्तु लेंगे सबसे पहले मैं लूंगी नीचे मोरने का ये मैंने धाइंच मोरने का लिया है ठीक है उसके बाद मैं इसकी लेंट लूंगी लेंट है मेरी 38 ठीक को मैं इस तरह से ऐसे ना पूंगी ये मेरा 38 यहाँ पर आ रहा है इसी में मैं लाश्टिक में अलग से नहीं लगाऊंगी तो मैं धाएंच लाश्टिक का अलग से लूँगी ठीक है यह देखिए उसके बाद आप इसका आसन जो लेंगे वो लेंगे हिप का थिरी इस तरह से ठीक है यह हेल्थी लेडी का है तो मैं इसमें एक इंच कम कर दूँगी जितना हिपका थिरी है उसका एक इंच कम तो यह 13 उसमें एक इंच माइनस कर दूँगी मैं ठीक है दो इंच इस तरह से लूँगी मैं यह देखिए यह मेरा हिपका थिरी प्लस दो इंच यह जो मैंने लाश्टिक का लिया है इसको मैं एड़नी करूँगी यह मेरा अलग से रहेगा यह देखिए हिपका थिरी माइनस एक इंच हिपका थिरी प्लस दो इंच इस तरह से हमारी चोड़ा ही आ जाएगी इसकी और आप इसको इस तरह से मुझे यह नीचे से ज़्यादा चोड़ा नहीं चाहिए तो मैं इसकी इस तरह से कटिंग कर लूँगी ठीके यह मेरी चार तैमें यह मैंने कटिंग कर लिए जो मेरा एक्ष्णा कपड़ा था वो मैंने यहाँ पर आप ठीके अब मैं इसकी कटिंग करूँगी यह देखिए और यहाँ पर यहाँ पर इile में गोलाई ली थी बड़े अराम से इसको गोलाई को मैं ऐसे कट करूंगी I just a Kingdom अब यहाँ पर मैं इसको इस तरह से कट कर दूँ थि है जो मेरा मुझने का उससा में में यहाँ पर इस तरह से कट लगा दूँगी जिस जिससे आपको पता लग जाए, मेरा मुड़ेगा, फिर देखिगे ये लास्टिक डालनी है हाँ पे, यहां कट लगाँगी, जिससे पता लग जाए ये मेरा हिहां मुड़ेगा और ये मेरा एक्टा कप्रा इस देखिगे डोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को लाइक कीजी, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजी, धन्यवाद.